Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्तियों की, बिहार शिक्षक भर्ती की भी एक बड़ी अपडेट है और एक सूचना है जूनियर हाई स्कूल भर्ती की, या बेसिक से जो जूनियर विद्यालयों में पदोन्नति हो रही है उसकी कोर्ट अपडेट चर्चा करेंगे। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट से सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी बिहार पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं अथवा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती यानी कि यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी फिजिक्स वाला के इस प्लेटफॉर्म पर आकर के अपनी तैयारी पूरी कर सकते हैं। यहाँ पर प्रिपरेशन करने के लिए वो सारी चीज़ें मिलेंगी आपको जो आवश्यक होती हैं, जैसे लाइव वीडियोस मिलेंगे आप लोगों को, रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिलेंगे, ट्वेंटी फोर सेवन एक्सेस रहेगा उनका, साथ में पी वाई क्यू एनालिसिस होगा और अगर कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता है तो twenty four seven doubt clearing session भी चलता रहता है और मंथली करंट अफेयर्स की मैगजीन भी मिलेगी। और यहाँ पर देख सकते हैं कि भारत की सर्वश्रेष्ठ शिक्षकों की टीम है। फीस बहुत कम रखी गई है। बाइलिंगुअल बैच जिसका नाम है सक्षम 4.0, इसकी फीस मात्र चार हजार चार सौ निन्यानवे रुपए है और अगर इसमें आप लोग एक कोड का प्रयोग करते हैं P S P five double O तो आप लोगों को पाँच सौ रुपए की एक्स्ट्रा छूट भी मिल जाएगी। इसी तरीके से अगर आप हिंदी माध्यम के विद्यार्थी हैं और हिंदी माध्यम में तैयारी करना चाहते हो तो यहाँ पर प्रथम 2.0 के नाम से प्रथम 2.0 जो बैच है हिंदी माध्यम का, इसकी भी फीस चार हजार चार सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। इसमें भी आप लोग P S P five double O code लगा सकते हैं। 70वींBPSC के लिए जो बाइलिंगुअल बैच है उसका नाम है सक्षम 2.0 और जो हिंदी माध्यम का बैच है उसका नाम है प्रथम। इसमें भी आप लोग परचेज करते समय कोड का प्रयोग कर सकते हैं। ये सारा का सारा जो स्टडी मटेरियल है आप लोगों को फिजिक्स वाला के एप्लीकेशन पर मिलेगा। एप्लीकेशन की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह उपलब्ध करा दी है, तो आप लोग जाकर के यहाँ से प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं बिहार शिक्षक भर्ती की जो बड़ी अपडेट है। बीपीएससी के जो चेयरमैन है उन्होंने सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर के एक ट्वीट किया है और जानकारी दी है कि, अ, सप्लीमेंट्री रिजल्ट पर लगातार काम हो रहा है और बहुत जल्द सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो जानकारी निकल कर के आ रही है मीडिया के हवाले से कि लगभग 15,000 से अधिक पद हो सकते हैं। ये देखिए, ये ट्वीट किया इन्होंने, yes we are working on supplementary results in T R E two point O against the vacancies arising out of multiple result. वहीं पर मीडिया के हवाले से ये खबर दी गई है कि, अ, देख सकते हैं लिखा हुआ है कि शिक्षा विभाग से हरी झंडी मिलते ही आयोग तैयारी में जुटा है। विभाग ने आयोग को भेजी 14,700 रिक्तियां। मल्टीपल रिजल्ट की रिक्तियों के एवज में आयोग करेगा रिजल्ट जारी। 20 जनवरी से पहले रिजल्ट जारी होने की संभावना है। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। जानकारी निकल करके आ रही है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से जल्द भर्तियों के परिणाम जारी किए जाएंगे। जनवरी और फरवरी के महीने में ज्यादातर भर्तियों के परिणाम जारी हो जाएंगे। और ये भी जानकारी मिली है कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा एक बड़ा नियुक्ति पत्र वितरण का कार्यक्रम भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा, उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनावों के पहले पहले इसका कार्यक्रम है। और जिस प्रकार से तैयारियां चल रही हैं उस हिसाब से यह चर्चाएं हैं कि लगभग 15 से 20 हजार छात्रों को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे जनवरी और फरवरी के महीने में, और ये सभी नियुक्ति पत्र यूपी ट्रिपल एस सी के ही होंगे। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती, खंड शिक्षा अधिकारी और एलटी वैकेंसी की।
एलटी वैकेंसी का अर्हता नहीं है, एलटी का नियमावली को लेकर के विवाद है, चूंकि इस भर्ती में बदलाव किया जा रहा है। अब इसकी एक परीक्षा नहीं, दो परीक्षा कराए जाने की योजना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। और जो जानकारी लेटेस्ट दी गई है, जानकारी ये दी गई है कि इसका, इस एलटी वैकेंसी का जो विज्ञापन है वो आप लोगों का फरवरी के महीने में जारी हो सकता है। और इसको लेकर के अभी एक शासन स्तर पर एक मीटिंग होनी है। जैसी मीटिंग में जो बातें हैं वो क्लियर हो जाएंगी, उसके बाद में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग फरवरी के महीने में एलटी का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर सकता है। खंड शिक्षा अधिकारी के बारे में ये जानकारी दी गई है कि इसके विज्ञापन में अभी देरी लगेगी। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में एक तो नियमावली का मामला है और दूसरा जो मामला है कि कुछ अधिकारी ये चाह रहे हैं कि एलटी की वैकेंसी जो है वो नए शिक्षा सेवा चयन आयोग से हो, लेकिन ऐसा होगा नहीं, ये भर्ती लोक सेवा आयोग से ही आएगी अगर विज्ञापन जल्द जारी करना है तो, क्योंकि शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली में स्पष्ट किया गया है अशासकीय सहायता प्राप्त जितने भी विद्यालय हैं और महाविद्यालय हैं उनकी भर्तियां शिक्षा सेवा चयन आयोग से होंगी। और जो भी चीज़ें होंगी वो क्लियर हो जाएंगी जल्दी ही। और अगली जो सूचना है वो जूनियर पदोन्नत कोर्ट अपडेट, कल इसकी सुनवाई, ये रिट है जिससे आप लोग देख सकते हैं चौंतीस आब्लिक दो हज़ार चौबीस, तीन जनवरी को ही ये केस फाइल किया गया है आनन फानन में। और पाँच जनवरी यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट हियरिंग डेट इसकी पाँच जनवरी 2024 है। और ऐसे केवल एक केस नहीं है, बहुत सारे केस दाखिल हुए हैं। चूंकि इसमें बहुत सारे नियमों को ताक में रखा गया है, ऐसा आरोप छात्रों का और ऐसा ही आरोप है शिक्षकों का भी। ये आज ही के समाचार पत्र है और आज के समाचार पत्रों के माध्यम से भी इसके बारे में जानकारी दी गई थी कि परिषदीय शिक्षकों के प्रमोशन को लेकर के बड़ा विवाद, बेसिक शिक्षा परिषद ने बिना टीईटी बनाई है वरिष्ठता सूची। और अगर इस पर रोक लग गई और केवल टीईटी पास शिक्षकों का ही प्रमोशन किया गया तो फिर इकतालीस हजार शिक्षक नहीं मिल पाएंगे। और इस आधार पर विद्यार्थी ये मांग कर रहे हैं कि कक्षा छह से आठ के पदों पर सीधी भर्ती भी निकाली जाए। भले भले ही नियमावली में ये उल्लेख किया गया है कि जितनी भी भर्तियां हैं अब जूनियर की कक्षा छह से आठ की वो सारी की सारी जो भर्तियां हैं वो पदोन्नतियों से भरी जाएंगी, लेकिन उसमें एक यह भी उपबंध है कि अगर योग्य शिक्षक नहीं मिल पा रहे हैं तो शासन सीधी भर्ती कर सकता है। ये वाला बिंदु केवल इसको विद्यार्थी आधार बनाएंगे। नीचे यहाँ पर देखिए लिखा है यह शिक्षा सेवा नियमावली में कि यदि उपयुक्त पाँच और छह में उल्लिखित पदों पर पदोन्नति के लिए उपयुक्त अभ्यर्थी उपलब्ध ना हो तो नियुक्त नियम पंद्रह में दी गई रीति से सीधी भर्ती द्वारा की जा सकती है। और इसी को आधार बनाकर के विद्यार्थी सीधी भर्ती की मांग कर रहे हैं और इस नियमावली को भी विद्यार्थी चैलेंज करने के लिए कोर्ट में याचिका डाल रहे हैं। तो सीधी भर्ती के लिए भी याचिका पड़ने वाली है और अभी ये जो याचिका की जो कल सुनवाई होनी है वो केवल पदोन्नति को रोकने को लेकर के है। उसमें मांग की गई है कि केवल टीईटी जो पास शिक्षक हैं उन्हीं का प्रमोशन किया जाए और जो टीईटी पास नहीं है उनके प्रमोशन को रोका जाए। आज की वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।